जान बची तो लाखों पाए। एक खरगोश था, वह बहुत ही शरारती था। उसे हरदम शरारत ही सूझती रहती, खासकर छोटे छोटे जानवरों के साथ। एक दिन उसने मुर्गी के बच्चे को आवाज़ देकर बुलाया, ए चूजे, जरा इधर आ, कल रात मुझे क्या सपना आया मैं तुझे बताता हूँ। बोलो भैया, क्या बताना चाहते हो? चूजा डरते डरते उसके पास आया। मेरे सपने में आया कि मैं एक चूजे की सवारी कर रहा हूँ, खरगोश बोला। वह कैसे? चूजे ने पूछा। तो खरगोश उसके पीठ पर सवार हो गया। नतीजा, चूजा धड़ाम। बड़ी मुश्किल से वह अपनी जान बचाकर भागा। खरगोश बहुत देर तक हंसता रहा। एक दिन गिलहरी की बारी आ गई। खरगोश उससे बोला, तुम कल मेरे सपने में आई थी। तो? गिलहरी ने पूछा। तो क्या? तुम मेरी सारी मूंगफली खा गई, चलो वापस करो, खरगोश बोला। और खरगोश ने उसकी सारी मूंगफलियां छीन ली। गिलहरी उदास हो गई। वह रोती हुई बिल्ली के पास गई और बिल्ली को सारी बात बताई। बिल्ली समझ गई कि उसे क्या करना है। उसने गिलहरी के कान में कुछ कहा और गिलहरी मुस्कुराने लगी। अगले दिन गिलहरी खरगोश के पास पहुंची और बोली, भैया जरा इधर तो आना। कल रात मैंने सपने में तुम्हारे अखरोट खाए थे। अखरोट का नाम सुनते ही खरगोश के मुंह में पानी आ गया। वह बिना सोचे समझे गिलहरी के पास चला गया, जहां पहले से ही बिल्ली छुपकर बैठी थी। खरगोश ने अभी अखरोट तोड़ा ही था कि तभी बिल्ली ने उसे पकड़ लिया। अब तो खरगोश की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। बिल्ली ने कहा, मुझे वन देवी ने सपने में आकर कहा था कि खरगोश को पकड़ लेना, बस मैंने वही किया। बिल्ली ने खरगोश से कहा। खरगोश बोला, मौसी मुझे माफ़ कर दो, आज के बाद सपना देखना बंद कर दूंगा। अगर आया भी तो मैं उसे भूल जाऊंगा, अब मुझे छोड़ दो। खरगोश बहुत गिड़गिड़ाया। अब खरगोश की अकल ठिकाने आ गई थी। बिल्ली ने उसे तरस खाकर छोड़ दिया। बाप रे, जान बची तो लाखों पाए। मन ही मन यह सोचकर खरगोश तुरंत वहां से भागा। उस दिन के बाद उसे सपने आने बंद हो गए।